प्यारे और अजीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। E-learning school ऐप में आपका स्वागत करता हूँ। बच्चों, अभी आपने कक्षा छठी पाठ क्रमांक छः सीख इस सबक को सुना भी और पढ़ा भी। अब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। पाठ कुछ इस तरह है कि मोहन नाम का एक लड़का बीमार है और बीमारी की वजह से उसे तकलीफ़ हो रही है और वो रो रहा है और बाजू में बैठी माँ, मोहन की माँ, उसे समझा रही है कि बेटे तुम बीमार हो, तुम्हें तकलीफ़ हो रही है, ये मैं जानती हूँ, समझती हूँ, लेकिन तुम रो मत, तुम ठीक हो जाओगे। ये लो मंत्र वाला पानी बाबा जी ने दिया है, इसे पी लो। मोहन की माँ मोहन को बोल रही है कि ये बाबा जी ने पानी दिया है, इसे तुम पी लो। मोहन कहता है कि माँ इससे क्या होगा? तो माँ कहती है कि बेटे इससे तुम्हारी बीमारी छू मंतर हो जाएगी। छू मंतर हो जाना, इसका अर्थ होता है गायब हो जाना, निकल जाना। माँ कहती है कि तुम्हारी बीमारी इससे निकल जाएगी और मैं वैसा ही कर रही हूँ जैसा मुझे कहा गया है। मोहन की माँ को घर में किसी बुज़ुर्ग ने कहा होगा कि इसे मंत्र वाला पानी दो, तो मोहन की माँ इसलिए कह रही है कि मैं वैसा ही कर रही हूँ जैसा मुझे कहा गया है। मोहन और माँ के दरमियान में ये बातें हो ही रही थी कि मोहन के कुछ दोस्त और सहेलियाँ मोहन को देखने के लिए मोहन के घर आते हैं, मोहन की खैरियत और तबीयत का हाल पूछने के लिए। सोहम कहता है कि मोहन तुम ठीक तो हो ना, तुम्हारी तबीयत कैसी है? मोहन कहता है कि क्या बताऊँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बल्कि मेरी बीमारी बढ़ रही है, मुझे ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। तो शिल्पा कहती है कि तुम अस्पताल गए, डॉक्टर को बताया, तुमने दवाई जाके ली?
शिल्पा का कहना है कि तुमने अस्पताल जाना चाहिए था, डॉक्टर को बताना चाहिए था और जो तकलीफ़ तुम्हें हो रही है वो तकलीफ़ डॉक्टर को बताकर डॉक्टर से दवाई लेना चाहिए थी। तो ये सारी बातें मोहन की माँ सुन रही थी। मोहन की माँ बोल पड़ी कि इसे दवाई की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसको किसी की नज़र लग गई है, इसको किसी की नज़र लग गई है जिसकी वजह से इसकी तबीयत ख़राब है और इसे तकलीफ़ हो रही है। ये कहते हुए माँ आगे कहती है कि मैंने मोहन को बाबा जी का मंत्र वाला पानी दिया है, इसे दवाई की ज़रूरत नहीं है, ये एक दो दिन में अपने आप ही ठीक हो जाएगा। बच्चों, जब हम बीमार पड़े, जब हमें तकलीफ़ हो तो हमें सबसे पहले अस्पताल जाना चाहिए और हमारी तकलीफ़ डॉक्टर को बतानी चाहिए और दवाई लेनी चाहिए।